जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं Majorly Right. pakistan के पूर्व क्रिकेटर Danish Kaneria, जो कि एक हिंदू हैं, उन्होंने टेलीविजन चैनल को एक इंटरव्यू देते हुए जो क्लास लगाई है pakistan की क्रिकेट टीम की, जो क्लास लगाई है pakistan की क्रिकेट टीम की, दोस्तों आपकी तबीयत खुश हो जाएगी। बड़ी प्रैक्टिकल बात उन्होंने बोली है, बड़ी प्रैक्टिकल बात। वो कहते हैं यार तुम लोग 24 घंटे नमाज पढ़ते रहते हो, एक बात बताओ, क्रिकेट पिच को जगह नमाज पढ़ने की? Danish Kaneria कहता है कि मैं हिंदू हूं, मैं भी पूजा पाठ करता हूं, कभी तुमने मुझे देखा क्रिकेट पिच पे पूजा पाठ करने? नहीं देखा होगा। दूसरी चीज, आ, इंडियन क्रिकेट टीम में मैक्सिमम हिंदू हैं, कभी आपने उनको देखा पूजा पाठ करते हुए? कभी नहीं देखा होगा। भारतीय क्रिकेट टीम में आज की तारीख में वर्ल्ड कप स्क्वाड में दो मुस्लिम भी हैं, उनको कभी आपने देखा पिच में नमाज पढ़ते हुए? नहीं देखा। इतनी ज्यादा क्रिकेट टीम है, इसमें बुद्धिस्ट भी हैं, सिख भी हैं, ईसाई भी हैं, कभी आपने देखा किसी और क्रिकेट टीम को यह करते हुए? एक दो और क्रिकेट टीम है दुनिया की जहां पे मुस्लिम्स हैं, भारतीय क्रिकेट टीम में सब नॉर्मल हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब नॉर्मल हैं। ये जो अबनॉर्मेलिटी का कीड़ा है ना दोस्तों, ये पाकिस्तानियों में है। मजहब की नुमाइश करना, जैसा कि ये मजहब नहीं है, शॉपिंग मॉल है, जो दिखता है वो बिकता है। अब क्या करें, परफॉर्मेंस टीम की घुस गई गड्ढे में, हर मैच में जलील और रुसवा हो रहे हैं, बेइज्जत हो रहे हैं, बुरी तरीके से हार रहे हैं, मोटे मोटे पेट लेके। फिटनेस के स्टैंडर्ड है नहीं। वसीम अकरम तो कहते कहते मर गया कि यार तुम फिटनेस अपनी देखो, तुम्हारी फिटनेस जीरो है। तो क्या करें फिर, जब वापस pakistan जाएंगे तो वहां पे जूते पड़ेंगे कि यार ये तो फंस गए हम लोग। तो फिर पाकिस्तानी क्या करते हैं कि ये सब हरकतें करना शुरू कर देते हैं कि सबको बताएं देखो हम कितने नमाजी हैं, हम कितने अच्छे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि pakistan वर्ल्ड कप के सारे मैच हार जाएगा, हो सकता है pakistan मैच जीत जाए, हो सकता है सारे मैच जीत के pakistan अपने आप सेमीफाइनल्स में पहुंच जाए। All the best, all the best to Pakistan, all the best to all the teams. मैं वो नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि ये देखिए ना, ये पाकिस्तानियों में खुजली बहुत है, ये खुजली बहुत है पाकिस्तानियों में, और झूठ बोलना, मक्कारी, मुनाफ्कत, ये कोर कैरेक्टरिस्टिक है लाहौरियों का। ये लाहौरियों का कोर कैरेक्टर, ये इनके डीएनए में है मक्कारी। मैं आपको एग्जांपल देता हूं। मोहम्मद रिजवान सेंचुरी मारता है श्रीलंका के खिलाफ, ये कहता है कि सब ये मैं गाजा के जो मेरे भाई बहन हैं, ये कभी गया नहीं गाजा जिंदगी में, इसको जाना चाहिए था, पैसे वाला आदमी है, क्रिकेटर है, मोटे पैसे कमा रहा है, ये जाता गाजा। गाजा की तो लड़ाई अभी शुरू हुई है ना 7 तारीख को, उसके पहले जाता गाजा, वहां पे कुछ कुछ नहीं। गाजा, कश्मीर, ये पैसे कमाने के, ये एटीएम है, ये pakistan के एटीएम है। तो मैं गाजा पे अपनी सेंचुरी डेडिकेट करता हूं, गाजा के मेरे भाई बहन, चलो ठीक है। सारे पाकिस्तानी, यार क्या बात करी रिजवान भाई, वाह रिजवान भाई वाह, रिजवान भाई ने तो छक्के छक्के मार दिए, मजा आ गया। गाजा में भाई बहनों को, फिलिस्तीनी भाई बहनों को इन्होंने डेडिकेट कर दी, देखो what a great guy यार, यार रिजवान भाई बहुत बढ़िया आदमी है, ठीक है चलो। अब क्या हुआ, इनका मैच हुआ अफगानिस्तान के साथ।
अफगानिस्तान के साथ मैच हुआ, अफगानिस्तान ने दौड़ा दौड़ा के मारा है इनको। अच्छा, अफगानिस्तान ने सिर्फ हराया नहीं, अफगानिस्तान ने इनको बेइज्जत करा, जलील करा, रुसवा करा। फिर क्या हुआ, जो अफगानिस्तान का प्लेयर था जिसको मैन ऑफ द मैच मिला था, उसने क्या बोला, मैं सेंचुरी अपनी डेडिकेट करता हूं उन अफगानों को जिनको पाकिस्तान गलत तरीके से पाकिस्तान से निकाल रहा है। ठीक है, तो पाकिस्तानियों का मुंह इतना सा हो गया, ये कैसे ऐसे कह सकता है, ये खेल के बीच में पॉलिटिक्स को कैसे ला सकता है, राजनीति को, सियासत को, ये गेम के बीच में कैसे ला सकता है अफगान, ये अफगान गलत कह रहा है, ये अफगान झूठा है, ये मक्कार है, ये गलत है। ये सब पाकिस्तानी टीवी एंकर्स ने, यूट्यूबर्स ने खूब हल्ला करा। कुछ दिन पहले जब रिजवान कह रहा था मेरे गाजा के भाई बहनों को समर्पित है सेंचुरी, तब रिजवान बिल्कुल ठीक था, वो बहुत बढ़िया था। इस अफगान क्रिकेटर ने अपना man of the match award अपने अफगान भाइयों बहनों के लिए डेडिकेट करा, ये इनको पाकिस्तानियों को बुरा लग गया। तो दोस्तों ये है इनकी मुनाफ्कत, और इसी मुनाफ्कत को Danish Kaneria ने पॉइंट आउट करा था। और Danish Kaneria ने यही बात इनको बोली थी कि क्रिकेट पिच में आके मैच खेलो, मस्जिद में जाके नमाज पढ़ो। ये पाकिस्तानी बेवकूफ़ हैं, क्रिकेट पिच में नमाज पढ़ते हैं, मस्जिद में शायद क्रिकेट खेलते होंगे, मुझे नहीं पता, पर ना इनकी नमाज कबूल हो रही है, ना ये मैच जीत रहे हैं। ये कैसा देश है यार?